हेलो इन्वेस्टर्स, जस्ट अभी अभी कुछ देर पहले एक काफी बड़ी अपडेट आ रही है। Infosys को एक काफी इंपॉर्टेंट NOTICE रिसीव हो चुका है और इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को Infosys लिमिटेड और Vedanta लिमिटेड के साथ में कुछ ऐसी कंपनीज के शेयर्स के बारे में बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे स्टॉक बोनस, स्टॉक स्प्लिट और डिविडेंड अनाउंस कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है केफिन टेक्नोलॉजीज लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे हमें तीन परसेंट का करेक्शन करता नजर आया, जो कि डेफिनेटली एक ही ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से एक अच्छा खासा करेक्शन है। और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था एट हंड्रेड एंड फिफ्टी नाइन रुपीज का था। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो केफिन टेक्नोलॉजीज ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है फाइव पॉइंट सेवन फाइव रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर पे पाँच रुपये पचहत्तर पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा और इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी थर्ड ऑफ अगस्त यानी कि तेईस अगस्त की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है मफतलाल इंडस्ट्रीज लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे साढ़े छह परसेंट से ज्यादा करेक्ट होता नजर आया, जो कि डेफिनेटली एक ही ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से एक काफी भयंकर गिरावट है। और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था वन हंड्रेड नाइंटी सिक्स रुपीस का था। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो मफतलाल इंडस्ट्रीज ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है वन रुपी का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर पे एक रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। डिविडेंड वैल्यू ना ही ज़्यादा अच्छा है ना ही बेकार है, एक एवरेज एक फेयर डिविडेंड अनाउंस करा गया है। और इसको देने की जो एक्स डेट रिकॉर्ड डेट है अभी अपकमिंग में है, जब भी अनाउंसमेंट आएगा मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है कंफर्ट इंटेक लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे ऑलमोस्ट हमें दस परसेंट की तेजी दिखाता देखने को मिला, जो कि डेफिनेटली एक ही ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से एक काफी बड़ी रैली है। और कंपनी का शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था सेवनटीन पॉइंट थ्री एट रुपीस का था। अब आप लोग कंपनी के शेयर प्राइस को देख करके ही समझ गए होंगे कि ये एक पेनी स्टॉक है। और अगर हम लोग इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो कंफर्ट इंटेक ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सेवन रुपीस का, यानी कि आपको आपके हर एक शेयर पे केवल और केवल सात पैसे यानी कि सेवन पैसे का ही डिविडेंड दिया जाएगा। डेफिनेटली डिविडेंड वैल्यू काफ़ी ज़्यादा कम है, बट इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट भी अभी अपकमिंग में है, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जैसी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट आ जाएगी मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है गारमेंट मंत्रा लाइफस्टाइल लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे एग्जैक्टली फ्लैट क्लोज हुआ था और 6.09 रुपीस का जो है कंपनी के शेयर का क्लोजिंग प्राइस था। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो गारमेंट मंत्रा लाइफस्टाइल ने जो है यहाँ पे स्टॉक बोनस अनाउंस करके रखा है वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज अ बोनस मिलेगा। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो दो शेयर्स में कन्वर्ट हो जाएगा। इन शॉर्ट आपके पास में जितने भी शेयर्स होंगे इस कंपनी के वो सभी के सभी यहाँ पे डबल हो जाएंगे। बट इस बोनस को देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट जो है अभी तक अपकमिंग में है, जैसे ही अनाउंसमेंट आएगा मैं आपको इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है थिंकिंग पिक्चर्स लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे हमें एक परसेंट से ज्यादा की तेजी दिखाता देखने को मिला और ट्वेंटी एट रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। डेफिनेटली ये कंपनी का शेयर भी एक पेनी स्टॉक के कैटेगरी में आएगा। आप लोग कंपनी का शेयर प्राइस देख करके ही समझ गए होंगे। अगर हम इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो थिंकिंग पिक्चर्स ने जो है यहाँ पे स्टॉक स्प्लिट अनाउंस करके रखा है वन इस टू फाइव के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हो, आपके सभी के सभी शेयर्स यहाँ पे पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएंगे। और इस स्टॉक स्प्लिट को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो नाइन्थ ऑफ अगस्त यानी कि नौ अगस्त की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Vedanta लिमिटेड। Vedanta का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे तीन परसेंट से ज़्यादा करेक्ट होता नजर आया और फोर हंड्रेड एंड थर्टी फोर रुपीस के ऊपर में कंपनी का शेयर क्लोज हुआ। अब Vedanta लिमिटेड की तरफ से काफ़ी बड़ी और एक पॉजिटिव अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली जो डीमर्जर से रिलेटेड जुड़ी चीजें थी सबको मैंने कवर किया। लास्ट वीडियो के अंदर मैं आपको बताया था seventy five percent of the creditors ने ये डीमर्जर को अप्रूवल दे दिया है। मतलब जिन भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस ने, जिन भी आप कह सकते हैं प्राइवेट लेंडर्स ने या जिन भी बैंक्स ने Vedanta लिमिटेड को लोन दे के रखा था, क्रेडिट दे के रखा था, उनमें से सेवेंटी फाइव परसेंट से भी ज्यादा ने यहाँ पे एग्री कर दिया है कि ये लोग यहाँ पे डीमर्जर कर सकते हैं। तो पहला अप्रूवल यहाँ पे मिल चुका है। फिर यहाँ पे Vedanta ने एनसीएलटी के अंदर में अपना डीमर्जर, अ, फाइलिंग कर दिया, जो भी क्लियरेंसेज है उसका वेट कर रहे हैं ये। इसके बाद में अब अपडेट आ चुका है कि एनएसई और बीएसई यानी कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, दो की जो कि दो एक्सचेंजेस हैं, इन दोनों ने भी यहाँ पे एनओसी यानी कि नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, यानी कि इनको कोई भी ऑब्लिगेशन या फिर कोई भी आप कह सकते हैं प्रॉब्लम नहीं है डीमर्जर को लेकर के, तो वो एनओसी इन दोनों ही एक्सचेंजेस ने इशू कर दिया है Vedanta को। तो एक और अपडेट आ चुकी है, इसकी प्रोसीडिंग्स जो है हमें और तेजी से बढ़ती देखने को मिलेंगी। अब यहाँ पे एनसीएलटी के अंदर में यानी कि नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल में सारी एप्लीकेशन सबमिट कर दी गई हैं। प्लस यहाँ पे अगर आप देखेंगे छह अलग-अलग कंपनीज के अंदर में Vedanta का डीमर्जर होगा, including aluminium, oil and gas companies. अब ये सारी की सारी छह कंपनीज सेपरेटली लिस्ट करी जाएंगी।
स्टॉक मार्केट के ऊपर। जस्ट अब लास्ट और फाइनल स्टेप है, एनसीएलटी की तरफ से एक आप कह सकते हैं प्रोसीडिंग NOTICE इन्हें मिलेगा। उसके बाद में इसी साल के अंदर अंदर Vedanta लिमिटेड अपने को छह कंपनीज के अंदर में डीमर्ज होता देखने को मिल जाएगा और छह की छह कंपनीज इसी साल के एंडिंग से पहले पहले हमें स्टॉक मार्केट पे लिस्ट होती देखने को मिल जाएंगी। तो अच्छी बात है, डीमर्जर को लेके सारी अपडेट्स पॉजिटिव हैं और बैक टू बैक यहाँ पे अपडेट्स आ रही हैं, तो डीमर्जर प्रोसेस अभी रनिंग में है और काफ़ी कुछ हफ्तों के अंदर में या आप कह सकते हैं हार्डली एक दो महीने के अंदर में सारी चीज़ें पूरी तरीके से अब कंप्लीट हो जाएंगी। तो डेफिनेटली Vedanta के शेयर पे आपकी नज़र बना के रखिएगा और ज़रूर से Vedanta लिमिटेड के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Infosys लिमिटेड। Infosys का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे हमें डेढ़ से दो परसेंट का करेक्शन दिखाता देखने को मिला और 1819 रुपीस के ऊपर में Infosys का शेयर क्लोज हुआ। अब Infosys की तरफ से एक काफ़ी बड़ी और एक पॉजिटिव अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली अभी दो तीन दिन पहले Infosys को जो है जीएसटी की तरफ से एक टैक्स NOTICE रिसीव हुआ था, जीएसटी का टैक्स NOTICE जो कि लगभग 32,403 करोड़ रुपीस का था और कर्नाटका की जीएसटी अथॉरिटीज ने बत्तीस हजार करोड़ से ज्यादा रुपए का एक फाइन बनाते हुए Infosys को ये NOTICE डिलीवर करा था। और इसके अंदर में कहा गया था कि Infosys ने जो उसकी बाकी ब्रांचेज हैं ओवरसीज में, यानी कि इंडिया के बाहर जो उसकी कुछ ब्रांचेज हैं, वहां से Infosys ने जो भी सर्विसेज ली थी 2017 से लेके अब तक, उन पे कहीं ना कहीं 32,000 करोड़ रुपीस का एक जीएसटी बन रहा है जो कि Infosys को यहाँ पे पे करना पड़ेगा। बट इसके रिगार्डिंग Infosys ने आर्ग्यू करा और क्लियरली बताया अपनी फाइलिंग के अंदर में कि जो भी जीएसटी पेमेंट्स हैं वो एलिजिबल होती हैं क्रेडिट और रिफंड के लिए against the export of IT services. और इसी के तहत फिर जो भी है इन्होंने बातचीत करी, उसके बाद में एट the final ये डिसीजन आया कि कर्नाटका जीएसटी अथॉरिटीज ने ये जो 32,403 करोड़ रुपीस का जीएसटी NOTICE दिया था इसको अब वापस ले लिया गया है। तो कहीं ना कहीं अब Infosys कोई जीएसटी पेमेंट करने का ज़रूरत नहीं है, ये सब कुछ अब क्लियर हो चुका है। तो कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव चीज़ है Infosys के केस में, बट शेयर प्राइस के अंदर में हमें कोई इफेक्ट आता देखने को नहीं मिला, मे बी क्योंकि आप देख ही सकते हैं फ्राइडे निफ्टी ने इतना बड़ा गिरावट करा, तो कहीं ना कहीं Infosys भी उसी ऑल ओवर, अ, बिग कंपनीज के करेक्शन के बीच में करेक्ट होता नजर आया। हो सकता है मंडे की ट्रेडिंग सेशन पे Infosys के शेयर पे हमें थोड़ी बहुत रिकवरी देखने को मिले, एक पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिले। तो डेफिनेटली Infosys के शेयर पे आपकी नज़र बना के रखिएगा। वैसे भी आने वाले कुछ हफ्तों या महीने भर के अंदर में एक अच्छा टारगेट आप Infosys से एक्सपेक्ट कर सकते हैं, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। ज़रूर से Infosys के शेयर पे आपकी नज़र बना के रखिएगा। बाकी चाहे Infosys लिमिटेड हो गया, चाहे Vedanta लिमिटेड हो गया, इन दोनों कंपनीज के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा।
बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही रखते हैं। यही कुछ कंपनीज के शेयर्स थे जिनकी तरफ से बड़ी अपडेट्स आ रही थी, स्पेसिफिकली जिन्होंने बोनस, स्प्लिट और डिविडेंड अनाउंस किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो डेफिनेटली इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because ऐसे वीडियोस मैं आप लोगों के लिए डेली बेसिस पे लेकर के आता रहता हूं। तो चलिए अब मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर। Till then bye.